दोस्तों, अगर आप भी अपनी cholesterol की समस्या से परेशान हैं और आपका cholesterol बढ़ता ही जा रहा है, कंट्रोल में नहीं हो रहा है, तो आज मैं कुछ ऐसे पत्ते का सेवन करने के लिए आपको बताऊंगा। अगर आप इसका सेवन करते तो आपका cholesterol जड़ से ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, इस पत्ते को मीठी नीम भी कहा जाता है। हो सकता है कुछ लोग समझ भी गए हों। तो अगर आप अपना cholesterol जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो आप kari patta खाना शुरू कर दीजिए। जी हाँ, kari patta ये आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसी को मीठी नीम भी कहा जाता है। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान रहे, इसको आपको पका कर नहीं खाना है, कच्चा खाना है और खाने के बाद आपको पानी पी लेना है। अगर आप कुछ दिन ऐसा करते हैं तो आपका cholesterol जड़ से ख़त्म हो जाएगा और आपको जो परेशानियां हो रही हैं आपको उन परेशानियों से छुटकारा मिल जाएगा। आप चाहें तो इसकी चटनी बनवाकर इसका सेवन कर सकते हैं। तो अगर आप कुछ दिन kari patte का सेवन कर लेते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आपका cholesterol जड़ से ख़त्म हो जाएगा, आप पूरी तरह से फिट रहेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंचे। Thank you.